एल्विश श्यादव की हुई foreigner से लड़ाई आता पाई तक पहुचा ये जगड़ा Well, Big Boss OTT2 के विनर एल्विश श्यादव इस वक्त काफी ज्यादा limelight में पने हुए हैं चार अपने upcoming projects को लेकर काफी ज्यादा busy भी चल रहे हैं जैसा कि आप सभी को पता है एल्विश श्यादव पिलहा लेंडन में है और वहाँ पर अपने किसी upcoming project की shooting कर रहे हैं साथ ही साथ एल्विश लेंडन को explore करते हुए भी नजर आ रहे है वही एल्विश ने अपनी इंसे स्टोरी में अपने fans के साथ share किया था कि एल्विश अप स्कॉट लाइन की तरफ बढ़ते जा रहे है वही एल्विश का जो latest vlog आया है उसमें एल्विश की एक foreigner से लड़ाई हो जाती है चलिए आपको बताते हैं क्या है पूरी update जी हाँ एल्विश श्यादव का जो latest vlog सामने आया है उसमें एल्विश श्यादव अपने fans को बताते हुए नज़र आ रहे हैं कि उनका एक foreigner से जगड़ा हो गया है एल्विश श्यादव ने fans को बताए कि वो foreigner जो है जान बूच कर लगतार एल्विश को उकसा रहा था कि वो उससे लड़ाई करे लेकिन एल्विश श्यादव ने कोशिश की कि वो उससे लड़ाई ना करे क्योंकि foreign में एक rule है कि अगर कोई भी लड़ाई जगड़ा हाथा पाई तक पहुँचती है तो जो भी लड़ाई करता उस पे 15,000 pounds का जर्माना लग सकता था वही अल्विश श्यादव कहते हुए नजराई कि मैंने इस situation को calmly handle करने की पूरी कोशिश की वो foreigner तो चाहता था कि मैं उस पे हाथ उठाओ लेकिन मैंने अपने आप पर बहुत ही ज्यादा कंट्रोल किया है वही आपको बता दे कि अल्विश श्यादव यहाँ पर अपने किसी अपकमिंग प्रजेक्ट को लेकर है और इस प्रजेक्ट की शूटिंग करने के लिए अल्विश स्कॉटलेंड और लेंडन में गूम रहे हैं अल्विश का यह अपकमिंग प्रजेक्ट उनकी कोई वेब सीरीज हो सकती है या फिर कोई बॉलिवोड फिल्म क्योंकि इस बारे में अल्विश अपने व्लॉक्स में लगतार बताते हुए नजर आते है बला आपका इस अपडेट के बारे में क्या खुश है कहना हमें कॉमेंट्स में जरूर बताए ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें